नमस्कार दोस्तों, khoj khabar कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। आज हम अपने कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे उन खबरों या यूं कहिए उन डेवलपमेंट से जिन पर चर्चा करनी इसलिए ज़रूरी है कि दरअसल इन तमाम खबरों से, इन तमाम नए विकास क्रम से देश का नाम रोशन हुआ है। अब मिसाल के तौर पर देखिए, जो अंतर्राष्ट्रीय पत्रिका है time magazine, जो हर साल दुनिया भर के 100 सबसे शक्तिशाली लोगों की सूची जारी करती है, उसने 2022 में जो सूची जारी की है उसमें 3 भारतीय नागरिक हैं। तीनों की शक्लें आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही हैं और ये तीनों ही अपने आप में अनूठे हैं, बिल्कुल अलग-अलग। इन तीनों के बारे में छोटी-छोटी टिप्पणियां भी लिखी हैं बहुत जानकार रसूख वाले पत्रकारों ने, लेखकों ने। और यह टिप्पणियां दरअसल सिर्फ इन लोगों के बारे में ही नहीं, बल्कि आज की तारीख में भारत कैसा है, कहाँ है, किसके पक्ष में खड़ा है, किसको दबा रहा है, यह सब बताती हैं यह टिप्पणियां। इस सूची में सबसे सनसनीखेज, सबसे मानीखेज नाम है Khurram parvez का। Khurram parvez जो Kashmir का सबसे सुलगता हुआ चेहरा है आज की तारीख में। इनके बारे में इनका प्रोफाइल लिखा तेज तर्रार अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त पत्रकार राना अय्यूब ने, और उन्होंने बताया अपनी टिप्पणी में कि आखिर क्यों Khurram parvez को शामिल किया गया इन 100 लोगों की सूची में। नवंबर 2021 से जेल में बंद हैं Khurram Parvez. Khurram Asian Federation Against Involuntary Disappearance के चेयरपर्सन हैं, यानी वे उन लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, उनकी संस्था उन लोगों का प्रतिनिधित्व कर रही है जिन्हें सरकार ने, सरकारी मशीनरी ने, सेना की मशीनरी ने फलक से गायब कर दिया, जो गायब हैं, जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं और जिनके परिजन घर घर जाकर खोजते रहते हैं। आप देखिए कि Khurram parvez को लगातार सरकार, सरकारी मशीनरी निशाने पे लेती रही है। वह पत्रकार रहे हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट तो हैं ही, और आप देखिए उनके प्रोफाइल में राना अय्यूब उनकी तुलना करती हैं आधुनिक डेविड से, जो लगातार उन परिवारों की बात कर रहे हैं जिन्होंने अपने बच्चों को खो दिया भारत सरकार के तथाकथित इन्फोर्स्ड डिसअपियरेंस के हाथों। Kashmir में इंसर्जेंसी और betrayal of people of Kashmir की कहानी और कहानी को कहने वाले स्टोरी टेलर हैं Khurram parvez. मैं यहाँ पर उन्होंने जो अंग्रेजी में लिखा है उसे पढ़ूंगी, आप उसे देख सकते हैं। The attack against him speaks volume of truth he represents at the time when the world's largest democracy is being called out for its persecution of more than 200 million Indian Muslims. The soft-spoken Khurram is almost a modern-day David, who gave a voice to families that lost their children to the enforced disappearance allegedly by Indian state. Khurram is the story and the storyteller of the insurgency and the betrayal of the people of Kashmir. अब आइए चर्चा करते हैं time magazine में जगह पाने वाली दूसरी शख्सियत की। इनका नाम है karuna nundy. यह सुप्रीम कोर्ट में वकील हैं, बहुत ही तेज तर्रार वकील जिन्होंने देश में एंटी रेप लॉ के लिए जोरदार लड़ाई लड़ी। दफ्तरों में यौन शोषण और उससे संबंधित बहुत अहम मामले, बहुत ही हाई प्रोफाइल मामले उन्होंने बहुत ही दिलेरी के साथ लड़े। और इस समय देश में जो मैरिटल रेप यानी वैवाहिक बलात्कार को लेकर उसे बलात्कार की श्रेणी में शामिल करने की जो बहस छिड़ी हुई है, उसमें बहुत अहम आवाज़ है karuna nundy. और इनके बारे में जो प्रोफाइल लिखा है वह मेनका गुरुस्वामी ने लिखा है। यहाँ पर एक बात और जो karuna nundy के बारे में बतानी बहुत ज़रूरी है, वह बहुत निर्भीक, बहुत बुलंद आवाज़ है न्याय की उस दुनिया में जहाँ पर अधिकतर अन्याय को पूजा जाने लग गया है, या यूं कहिए कि जब न्याय पर अन्याय का हमला होता है तो बहुत से लोग जो चुप हो जाते हैं, इसकी बिल्कुल उलट तस्वीर karuna nundy हैं। चाहे वह गौतम नौलखा का केस हो, भीमा कोरेगांव वाला मामला हो या बाकी अनगिनत मामले, उन सब में बहुत मजबूती के साथ न्याय की आवाज़ को कोर्ट परिसर में बुलंद किया है। और इसीलिए time magazine ने उन्हें सिर्फ वकील ही नहीं, उन्हें एक्टिविस्ट की भी संज्ञा दी है। आइए अब चलते हैं तीसरे शख्स की ओर। इनके नाम, काम और इनकी पहुंच और पूछ से आप भी वाकिफ हैं, हम भी वाकिफ हैं, देश और दुनिया वाकिफ है। नाम Gautama adani. यह प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के बहुत खास समझे जाते हैं, बहुत नज़दीकी का रिश्ता है। और हम सब जानते हैं कि 2014 में या उससे पहले जब प्रधानमंत्री नहीं बने थे नरेंद्र modi और दिल्ली की तरफ बढ़ रहे थे उनके कदम, उस समय उनके साथ कदम ताल करते हुए गौतम अडानी दिखाई देते थे। उनके बारे में time magazine ने लिखा है, लेखक राय चौधरी ने। और आप देखिए कि उन्होंने बहुत साफ साफ गौतम अडानी की जो विकास यात्रा है उसे भारत के जो कंसंट्रेशन ऑफ पावर है, यानी जिस तरह से आर्थिक ताकत और राजनीतिक ताकत केंद्रित हो रही है, कुछ मुट्ठियों में जम रही है, इससे जोड़ा है। यहाँ वे साफ कहते हैं कि भारत में आर्थिक और राजनीतिक शक्ति का जो अभूतपूर्व अनप्रेसिडेंटेड कंसंट्रेशन चल रहा है, उसके पोस्टर बॉय हैं अडानी जी। साथ ही साथ वह यह भी जिक्र करते हैं कि भारत का लक्ष्य 2025 तक अर्थव्यवस्था को जो 5 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचाने का है, उसमें अभी अडानी जी की यात्रा तो बस शुरू ही हुई है। अब आप देखिए कि time magazine में जो अडानी जी का पूरा प्रोफाइल है, जो बातें हैं, वह किस तरह से सीधे सीधे जुड़ती हैं, कनेक्ट होती हैं modi जी के सत्ता में 8 सालों के जश्न से। इस समय हमारे चारों तरफ modi जी के 8 साल के सेलिब्रेशन के तमाम विज्ञापन हैं, तमाम चीज़ें हैं, तमाम दावे हैं और इन दावों को काटने वाले तमाम यथार्थ के तथ्य हैं। मैं उन सब में बहुत भीतर तक नहीं जाना चाहती क्योंकि हम लगातार इस समय जो देश में चल रहा है उस पर चर्चा करते रहे हैं। बस मैं इस समय आपका ध्यान 2-3 तथ्यों की ओर दिलाना चाहूंगी जिन पर इस समय हमें बात करनी बेहद ज़रूरी इसलिए भी है क्योंकि जिन वादों को लेकर 2014 में modi जी की एंट्री हुई थी, आज की तारीख में देश कहाँ है, अर्थव्यवस्था कहाँ है, बस इस पे थोड़ा सा खटखट हो जाना चाहिए। अब आप देखिए, आपको स्क्रीन पे जो दिखाई दे रहा है वह अप्रैल 2014 से लेकर नवंबर 2021 तक का हिसाब देता है। हिसाब सिर्फ इस बात का कि कितनी विदेशी कंपनियां भारत को छोड़कर गईं। यह आंकड़ा बताता है कि 2783 2783 विदेशी कंपनियों ने इस दौरान 2014 से लेकर नवंबर 2021 के बीच भारत में अपना ऑपरेशन बंद कर दिया। अब आप चाहें तो आप जोड़ सकते हैं भारत में इस समय जो बेरोजगारी का आलम है, जो भीषण आपदा नौजवानों के भविष्य पर मंडरा रही है, क्या उसका रिश्ता यह जो पूरा का पूरा बिजनेस बैठा है उससे है? अब आइए दूसरा तथ्य जो स्क्रीन पर आपको इस समय दिखाई दे रहा है, यह भारत के ग्रेट विकास और ग्रेट इनिशिएटिव की अपने आप में कहानी कहता है। इस समय भारत में 500 रुपए के फर्जी नोटों का सर्कुलेशन 102% बढ़ गया है। और ये बात मैं और आप नहीं या सो कॉल्ड कोई सिविल सोसाइटी नहीं कह रही है, यह तथ्य हमारे सामने आया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। और आपको यहाँ पर यह याद करना बहुत ज़रूरी है कि 2016 में जो भीषण आपदा modi सरकार ने पूरे देश के ऊपर थोपी थी नोटबंदी के रूप में, उसमें उन्होंने दावा क्या किया था? उस समय उन्होंने कहा था कि यह नोटबंदी इसलिए की जा रही है ताकि ब्लैक मनी गायब हो जाए, ताकि फर्जी नोट गायब हो जाएं। और तब से लेकर आज तक आप देखिएगा कि 2016 से लेकर 2022 तक देश की अर्थव्यवस्था नोटबंदी के जो बुरे परिणाम हैं उन्हें झेल रही है। उससे जो अर्थव्यवस्था रसातल में गई, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर रसातल में गया, सर्विस सेक्टर पे जो गाज गिरी, उससे आज तक हम उबर नहीं पाए हैं। यानी यह जो विकास की गाथा हमें और आपको विज्ञापनों के जरिए, भाषणों के जरिए पहुंचाई जा रही है, सिर्फ अगर इन दो आंकड़ों को आप ध्यान में रखें तो साबित होता है कि पिछले 8 साल भारत के लिए क्यों डिजास्टर थे। आइए वापस चलते हैं भारत की उपलब्धियों की तरफ। हिंदी की उपन्यासकार, मशहूर लेखिका geetanjali shree के उपन्यास जो राजकमल से हिंदी में प्रकाशित हुआ, रेत समाधि को उसके अंग्रेजी अनुवाद टूम ऑफ सैंड को अंतर्राष्ट्रीय बुकर सम्मान मिला। यह निश्चित तौर पर हम सब के लिए, पूरे देश के लिए बहुत फख्र की बात है। उपन्यास की अनुवादक डेजी रॉकवेल की भूमिका भी इसमें बहुत अहम रही। अब विडंबना देखिए कि हिंदी हिंदी का जाप करने वाली modi सरकार को इस पुरस्कार पर तो मानो सांप ही सूंघ गया। सिर्फ केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी का एक ट्वीट आया पुरस्कार घोषणा के 24 घंटे बाद, और इसकी बहुत ठोस वजह है जिस पर चर्चा करना बेहद ज़रूरी है। क्या इस उपन्यास में कुछ ऐसा है? क्या geetanjali shree की जो पूरी की पूरी रचना प्रक्रिया है उसमें कुछ ऐसा है कि जो सरकार लगातार नॉर्थ ईस्ट से लेकर दक्षिण भारत तक में हिंदी पढ़ाने पर लोगों को बाध्य कर रही थी, वह जब हिंदी को इतना बड़ा पुरस्कार मिला तब क्यों चुप हो गई? GeetanjaliShree अपने उपन्यास के जरिए, अपने लेख के जरिए बहुत साफ साफ इशारा करती हैं कि आज लेखक इन परेशान कुन समय में क्या भूल जाएगा कि देश में 1989 में क्या हुआ, 92 में क्या हुआ, 2002 में गुजरात में क्या हुआ। उनकी रचना प्रक्रिया अयोध्या और गुजरात से होते हुए देश भर में जाती है और शायद यह तकलीफ का एक बड़ा सबब हो सकती है, सरकार की खामोशी का बहुत बड़ा कारण हो सकती है, क्योंकि वह सीधे सीधे अपने लेख में भी बोलती हैं कि जो हिंदू पॉलिटिकल पार्टीज हैं वह किस तरह से दंगा, बाबरी मस्जिद ध्वंस, संहार और यह सब एक साथ कर रही है और देश को दूसरे रसातल में ले जाने की कोशिश कर रही हैं। आज का जो सच है वह बहुत परेशान करने वाला है। जिस तरह से पंजाब में वहाँ के जो गायक Sidhu moosewala, उनको गोली मारी गई और जिस तरह से उसके बाद लगातार आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं, उसने यह साफ किया है कि इस घटना के पीछे इसके तार बहुत जगहों से जुड़े हुए हैं, जिन पर लगातार निगाह बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। इस पर बात करने के लिए हम चलेंगे सीधे पंजाब, वहाँ के पत्रकार शिवेंद्र सिंह से जानते हैं कि आखिर ये जो हत्या हुई है इसके कारण क्या हैं। पंजाब के मशहूर लोक गायक Sidhu moosewala की जिस तरह से हत्या हुई, जिस तरह से हत्या के बाद पूरा आरोप प्रत्यारोप लग रहा है, इसमें किस नज़रिए से सच तक पहुंचा जा सकता है या कम से कम इस घटना को देखा जा सकता है, इसके लिए हम सीधे रुख करते हैं पंजाब की तरफ, जहां वरिष्ठ पत्रकार NewsClick से जो जुड़े हुए हैं, सुबह सवेरे के साथ जुड़े हुए हैं, उसके संपादक हैं। शिवेंद्र, आप ये बताएं कि ये जो हत्या हुई है, 2 दिन पहले ही उनका जो सुरक्षा कवच था वो हटाया गया था, पब्लिक नोटिस में लाया गया था, और आज की तारीख में congress इसे एक पॉलिटिकल मर्डर बता रही है, भाजपा आम आदमी पार्टी पर निशाना साध रही है, आम आदमी पार्टी इसे गैंग के बीच में लड़ाई दिखा रही है। क्यों निशाने पर आए? क्योंकि ये बहुत अहम है, ये बहुत कम उम्र के लोकप्रिय गायक थे और अभी जो चुनाव हुआ पंजाब में, इसमें ये मानसा से congress के उम्मीदवार भी थे और अमरिंदर खेमे के काफ़ी करीब माने जाते रहे हैं। तो आखिर क्यों निशाने पे लिया गया इनको, आपको क्या लगता है?
देखिए, अभी तक जो जानकारी भाषा आई है उसके आधार पर हम कह सकते हैं कि इसकी जो कनाडा में बैठे गैंगस्टर ने इसकी जिम्मेवारी ली है, लेकिन इसके बावजूद हम इसको राजनीति से अलग करके नहीं देख सकते। उसका कारण यह क्या है कि आम आदमी पार्टी ने एक दिन पहले ही कहा कि हमने 400 से ऊपर लोगों की सिक्योरिटी वापस ली है और उसको पब्लिक डोमेन में लाया गया, उसकी पूरी इश्तिहारबाजी की गई कि फला फला की हमने सिक्योरिटी वापस ले ली गई है। अब सबसे बड़ा तो यही सवाल था कि Sidhu moosewala को गैंगस्टर की पहले भी धमकियां मिलती रही है, आपने जिन लोगों की सिक्योरिटी में कट लगाया है, क्या आपने रिव्यू किया कि सचमुच इनकी सिक्योरिटी में कट लगाया जाना चाहिए था, इनको कोई खतरा था या नहीं था? उसके बारे में अभी तक पंजाब सरकार चुप है। अभी Sidhu moosewala के पिताजी ने आज कुछ सवाल किए हैं मुख्यमंत्री से। जी हाँ, मुख्यमंत्री ने कहा है कि इनके कत्ल की जांच हाई कोर्ट के किसी सिटिंग जज से करवाई जाएगी, लेकिन ये भी सवाल उनके पिताजी ने किया है कि आप बताया जाए कि जो उनकी सिक्योरिटी में कट क्यों लगाया गया, जो आपकी किन पुलिस अधिकारियों ने किस बेस पे किया ये काम कि उनकी सिक्योरिटी में कट लगाया जाए। अब पॉलिटिक्स शुरू हो चुकी है। सबसे देखो, पंजाब में गैंगस्टर की घटनाएं बहुत पुरानी रही है, सभी गैंगस्टरों का पॉलिटिकल पार्टियों से कनेक्शन है किसी न किसी तरह।
एक मिनट, एक मिनट, हम Sidhu moosewala की बात हैं। Sidhu moosewala एक लोकप्रिय गायक, फोक सिंगर रहे हैं और दूसरा पॉलिटिकल कैंडिडेट भी रहे हैं। तो जो गैंगस्टर वाली सारी बात है, क्या वो किसी गैंग से संबंधित थे जैसा कि बाकी और एक खेमा बता रहा है? लेकिन मैं खाली आपसे जानना चाहूंगी कि जो गैंग वाली बात है, हम ये भी जानते हैं पंजाब के परिप्रेक्ष्य में कि जितने भी गैंग्स ऑपरेट कर रहे हैं उनके पॉलिटिकल कनेक्शंस रहे हैं। तो यहाँ जब हम सिद्धू की हत्या की बात कर रहे हैं तो फोकस किस पर होना चाहिए?
दो चीजें हैं भाषा, एक तो Sidhu moosewala की जो गायकी है वो एक तो खुद गैंग कल्चर को प्रमोट करती थी, गन कल्चर को प्रमोट करती थी, यहां तक कि जिस व्यक्ति ने जिम्मेवारी ली है कि इसको मैंने मारा है, उसका मेन कारण है goldu brar उसका नाम है। उसका कहना है कि हमारे एक मित्र है विक्की मिड्डू खेड़ा, वो भी गैंगस्टर था, उसका कत्ल हुआ था, उसके कत्ल में Sidhu moosewala के मैनेजर का हाथ था और Sidhu moosewala लगातार एक विरोधी किसी और ग्रुप के साथ जुड़ा हुआ था। तो मतलब Sidhu moosewala का वो दोष लगा रहे हैं जिन्होंने ये जिम्मेवारी ली है कि हाँ Sidhu moosewala एक ग्रुप से जुड़ा हुआ था, इस तरह के ग्रुप से। बाकी Sidhu moosewala खुद भी जो गैंगस्टर कल्चर है उसको प्रमोट करता है, उसके गानों में आपको मिल जाता है। जी,
उनको किससे खतरा था? जब congress सरकार ने उनको दी थी सुरक्षा, तब क्या उनके ऊपर खतरे की बात आई थी? थोड़ा ये बताएं।
लगभग यही था कि जब ये एक विक्की मिड्डू खेड़ा का कत्ल हुआ था ना गैंगस्टर का, तो उसमें जिक्र आया था कि Sidhu moosewala का मैनेजर शामिल है, Sidhu moosewala भी किसी न किसी तरह की भूमिका है। यहाँ तक कि वो अपने गानों में भी क्या करता था, क्योंकि जैसे पंजाब में जितने भी गैंगस्टर ग्रुप है वो आपस में लड़ते रहते हैं, तो सिद्धू भी कई सारे अपने गीतों में जो उनके विरोधी गैंगस्टर हैं, जैसे उसका एक बम्बीहा गीत था, माना जाता है कि एक बम्बीहा ग्रुप है, गैंगस्टर का ग्रुप है, ये उसके बारे में गाया गया था। सो उनके गीतों में इस तरह का बहुत कुछ मिल जाता है, किसी गायक को के ऊपर टकोर करने, किसी गायक को कटाक्ष करना, किसी गैंगस्टर ग्रुप को करना, जो उनके गीत में आता था, इसलिए उनको खतरा था, इसी तरह के ही अंसरों से खतरा था उनको। जी,
अभी जब वो congress के साथ जुड़े थे और congress से चुनाव भी लड़े मानसा से, और क्या कोई एक पॉलिटिकल नोशन भी है इनकी हत्या के पीछे जो सामने आ रहा है?
अभी तक मेन चीज तो यही आ रही है, आम आदमी पार्टी पे ही सवाल आ रहे हैं सबसे ज्यादा कि जब हमें देखो सेंट्रल एजेंसियों से भी खबर आनी शुरू होगी मीडिया के एक हिस्से में कि उनको पता था कि Sidhu moosewala पे हमला हो सकता है। जब सेंट्रल एजेंसीज को पता था तो पंजाब सरकार ने क्या इसका रिव्यू नहीं किया? जो आपने सुरक्षा कटौती में कट लगाया तो किस बेस पे लगाया? क्या आपको नहीं पता था कि ये व्यक्ति के ऊपर लगातार इसको धमकियां मिलती रही हैं, पहले भी इस पे हमला हो सकता था? चलो कट भी लगा दिया आपने, जिसका प्रचार किया उसको बता दिया कि फला फला बंदे पे कट लगा, बड़े बड़े इश्तिहार लगे पंजाब में। ये चीजें मतलब एक सवाल खड़ा करती है। पॉलिटिकल तौर पे तो भाषा इसके कई लोग फायदा लेने शुरू हो गए।
यह आज का भारत है जहां पर हमें रोज इस तरह की खबरें अपने आसपास से सुनाई देती हैं। इसी भारत का अभिन्न हिस्सा थे फादर stan swamy, जिन्हें याद करना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने अपना पूरा जीवन आदिवासियों की सेवा में लगाया, उनके अधिकारों के लिए लगाया, और हम सब जानते हैं कि किस तरह से पिछले साल उन्होंने जेल में दम तोड़ा। भीमा कोरेगांव मामले में उन्हें जेल में रखा गया था और वह लगातार अपील करते रहे कि उन्हें छोड़ दिया जाए। 84 साल के फादर stan swamy को बेल नहीं मिली, जबकि हम जानते हैं कि आज अनगिनत अपराधी बेल पर खुले घूम रहे हैं। इसी भारत के निवासी थे father Stan Swamy. Father Stan Swamy बहुत अहम चेहरा है भारत की उस परंपरा का जहां पर सेवा को ही सबसे बड़ा धर्म माना जाता है। उन्होंने अपना पूरा जीवन आदिवासियों की सेवा में लगाया, लेकिन अंत जेल में हुआ। भीमा कोरेगांव मामले में उनकी गिरफ्तारी हुई और अंततः वे लगातार अपील करते रहे कि उन्हें जमानत दे दी जाए। 84 साल के बुजुर्ग चाहते थे कि वह अपना अंतिम समय उसी बगीचा में गुजारें जिसे उन्होंने झारखंड में खड़ा किया है, लेकिन यह उन्हें नसीब नहीं हुआ।
आज फादर stan swamy को हम, आप और दुनिया याद कर रही है उनके योगदान के लिए। उन्हें दिया जा रहा है मार्टिन एनलेस अवार्ड। 2 जून को यह अवार्ड उन्हें मरणोपरांत मिलेगा। स्विट्जरलैंड जिनीवा में यह संस्था ह्यूमन राइट डिफेंडर्स को पुरस्कार देती है और शायद यह भी हम सबके लिए फख्र की बात है कि इसमें फादर stan swamy को याद किया जाएगा, उनके योगदान को याद किया जाएगा और शायद जिस भारत के लिए हम और आप खड़े हैं, जिसे बचाना चाहते हैं, वह भारत एक बार फिर देश में और विदेश में अपना सिर ऊंचा करेगा। शुक्रिया।